नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस समय क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए 2020 जुलाई के बाद से investment के लिए, क्या आप लोगों को अब large cap, mid cap, small cap की तरफ अपना investment बढ़ाना चाहिए या फिर debt फंड की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इस समय मार्केट भी ग्रोथ कर रहा है और कुछ डेटा भी सामने निकल करके आए हैं और मेरी किस तरह की प्लानिंग है। मैं हमेशा दोस्तों एक महीने का एडवांस प्लान अपने पास रखता हूं कि अगले महीने मुझे क्या करना है अपने फंड के साथ और मुझे क्या करना है equity के साथ, यानी कि डायरेक्ट शेयर मार्केट में investment में क्या करना है, पैसे विड्रॉ करने हैं या फिर नहीं करने हैं। तो देखिए मेरी दो स्ट्रैटेजी रहती है। एक तो मेरी लॉन्ग टर्म वाली स्ट्रैटेजी रहती है जिसमें मैं अपने पैसे को कभी भी नहीं छूता हूँ, जो उसमें जा रहे हैं वो जाने देता हूँ। कुछ investment होते हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं। शॉर्ट टर्म में क्या करता हूं मैं कि उसमें भी दो कैटेगरीज मैंने डिसाइड कर रखी है, एक High return जनरेट करने के लिए और एक इमरजेंसी फंड्स के लिए, जिसमें मेरा पैसा पड़ा रहे छह से सात परसेंट का रिटर्न मुझे निकल करके आता रहे। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए दोस्तों तो मैंने debt फंड को फाइनलाइज किया था कि मार्च और लास्ट जून तक, यानी कि थर्टी फर्स्ट जून और थर्टीथ जून को जो चीज़ें गई हैं वो मैंने पूरा कैलकुलेट करके रखा था कि अप्रॉक्स ट्वेंटी फिफ्थ जून तक मैं अपने पैसे निकाल लूँगा। और ठीक मैंने वैसा ही किया। जैसे ही मुझे अच्छे रिटर्न मिले, ऑलमोस्ट सेवनटीन परसेंट का रिटर्न मुझे debt फंड से निकला, जो मैंने शॉर्ट टर्म्स के गोल के लिए एक हाई रिटर्न्स के लिए बना करके रखे थे मार्केट की स्ट्रैटेजी को देख करके, उनसे मैंने अपना पैसा निकाल लिया। अब मैं आप लोगों को भी कहना चाहता हूं दोस्तों कि जिन्होंने भी debt फंड में investment कर रखा है तो वो एक बार को इस बात को सोचें, जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं, ठीक है, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं equity वगैरह में, उनको तो कुछ छूना ही नहीं है, क्योंकि अगर आप पैसा डाल रहे हो तो ये आप लोगों को एक रेगुलर इन्वेस्टर बनाता है, ठीक है। तो उसमें आप लोगों को किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं करनी है। लेकिन अगर हम बात करते हैं debt फंड्स की, तो debt फंड हमेशा आप लोग क्रिएट करते हैं एक सात से आठ परसेंट के रिटर्न के लिए, आपको सेफ्टी ऑफ मनी रहे, क्योंकि उसका investment जाता है बॉन्ड्स में और अलग-अलग फिक्स्ड सिक्योरिटीज में जाता है, जिसमें आप लोगों का रिटर्न जो होता है वो एक तरह से कह लीजिए सात से आठ परसेंट तक का गारंटीड हो जाता है। तो इसमें कई लोग अच्छे रिटर्न भी निकाले हैं, जैसे कि मैंने रिटर्न निकाला है, क्योंकि लोगों का equity की तरफ रुझान कम हुआ है, इस तरह के बॉन्ड्स या फिर इस तरह के debt फंड्स की तरफ लोगों का इन्वेस्टमेंट्स काफ़ी बढ़ा है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी देखने को मिली है। लेकिन अब क्या हो रहा है दोस्तों कि equity की तरफ अब लोगों का रुझान बढ़ रहा है, इक्विटी mutual funds की तरफ, लाइक लार्ज कैप हो गए, मिड हो गए, स्मॉल हो गए। तो अब ये क्या कर रहे हैं कि इनकी तरफ इनकी डिमांड बढ़ रही है, क्योंकि अब मार्केट में पॉजिटिव न्यूज़ेस फैल रही हैं। तो अब जो equity में investment है लोगों का बढ़ रहा है। अगर आप लोग देखेंगे दोस्तों तो debt फंड की जो डिटेल आई है मेरे पास और कुछ आंकड़े रिलीज हुए हैं, तो लगभग लास्ट तिमाही में, जो कि 27 लाख करोड़ रुपीस तक का investment था, ठीक है, जो कि अप्रैल तक की तिमाही की मैं बात कर रहा हूं, जिस समय मार्केट काफी ज्यादा वॉलेटाइल था, जब मार्केट मार्च में आप लोगों ने देखा किस तरह से लोगों को परेशान किया, तो अप्रैल तक में लोगों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ equity से, लेकिन वहीं पे debt ने अच्छे रिटर्न निकाल करके दिए। और अभी अगर आप लोग देखेंगे जून तक के डिटेल में, अप्रैल, मार्च, अप्रैल, अप्रैल, मई, जून की डिटेल देखेंगे इन तीन महीनों की, तो लोगों का debt फंड में investment कम हुआ है, ठीक है, यानी कि 24.82 लाख करोड़ रुपीस ही लोगों ने investment किए हैं। ऑलमोस्ट ये आप लोग देख सकते हैं कि कितने परसेंटेज की ग्रोथ की कमी आई है, ठीक है, तो लगभग ये 8% है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को ये ध्यान दिलाना चाहता हूं कि आप लोग इस बात पे जरा सोचिए कि अगर आप लोग सोच रहे हैं कि आप लोगों को और अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे debt फंड से, तो आप लोग थोड़ा सा इस बारे में ध्यान रखिए कि अब जो debt फंड की डिमांड है या फिर कह लीजिए जो debt फंड का रुझान था पिछले तिमाही में, अब लोगों का कम हुआ है। अब लोगों का रुझान थोड़ा सा equity की तरफ, डायरेक्ट equity की तरफ बढ़ रहा है, शेयर मार्केट की तरफ बढ़ रहा है, तो उन फंड्स में भी आप लोग अपना investment थोड़ा बढ़ाइए। और मैं वेट कर रहा हूं दोस्तों, जो मेरी स्ट्रेटजी है कि मैं थोड़ा सा मार्केट डाउन आए तो मैं अपना पैसा लगाऊं, क्योंकि मैं लमसम इन्वेस्टर हूं, बाकी जो मेरा सिप है वो चलता रहता है। मैं मार्केट को टाइम करता हूं और मुझे लगता है कि ये सही है investment का समय, तो मैं अपने शॉर्ट टर्म्स के गोल के लिए हमेशा इस तरह से investment करता हूं, लमसम अमाउंट डालता हूं एक सही प्राइस लेने के लिए, साथ ही एक क्वालिटी शेयर चूज करने के लिए। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। बाकी ये केवल एक सजेशन है, आप लोग अपने एडवाइजर से और अपने पोर्टफोलियो को पूरी बैलेंस देखिएगा कि बैलेंस्ड है कि नहीं, और क्या ये डिमांड करता है debt फंड से निकलने के लिए या फिर और ऐड करने के लिए। आप लोग एक बार जरूर इसको रीचेक कीजिए। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you very much.